दोस्तों, मैं Manish Sharma इंगमनी डॉट कॉम में आप सभी का स्वागत है। और आज हम लोग बात करेंगे Aunt Jennifer's Tigers, जो कि लिखी है Adrianne Cecil Rich ने। Adrianne Rich जो हैं, इनका वास्तविक नाम है Adrianne Cecil Rich और ये बाल्टीमोर मैरीलैंड की रहने वाली हैं, जिनका बॉर्न हुआ था 1929 के अंदर और इनकी जो डेथ हुई थी वो हुई थी 2012 में। रिसेंटली 10-12 साल पहले ही इनकी, दस एक साल पहले इनकी डेथ हुई है और ये एक प्रोमिनेंट राइटर्स में से एक मानी जाती हैं, पोइट्स में से एक मानी जाती हैं। और ये जो Adrianne Rich हैं ये अमेरिकन बेस्ड हैं, तो अमेरिकन पोइट हैं, एसेस्ट हैं एंड फेमिनिस्ट हैं। फेमिनिस्टों से कहा जाता है कि जो महिलाओं के बारे में, महिलाओं के साथ जो गलत व्यवहार होता है, उत्पीड़न होता है, ऑपरेशंस, ऑपरेस कंडीशंस रहती हैं, उनके विरुद्ध जो विरोध करने के बारे में लिखती हैं या महिलाओं की कंडीशंस को अच्छा बनाने के लिए जो काम किया है वो फेमिनिस्ट के अंदर आते हैं। और उनको काफ़ी प्रोमिनेंट राइटर्स में से एक माना जाता है, पोइट्स में से एक माना जाता है। कहा जाता है she is one of the most widely read and influenced poets of second half of the twentieth century, यानी बीसवीं शताब्दी के दूसरे हाफ के अंदर अगर बेहतरीन पोइट्स में से देखा जाए तो Adrianne Rich को माना जाता है। Adrianne Rich, she talks about the women's experience of experience in her married life, a woman's experience of married life, यानी कि जीवन में शादी होने के बाद जब महिलाओं की जो कंडीशंस होती हैं उन पर जिस तरीके का ऑपरेशन रखा जाता है, एक क्रिटिकल कंडीशन उनके साथ बनाई जाती है, या जिस तरीके की बैंड कंडीशन उनके साथ रखी जाती है, उस पर इन्होंने काफ़ी कैंडिडली अपनी पेन को चलाया है। She has tried to explore the inner feeling of a woman who is living under the dominance of man. कहा जाता है कि she has tried to explore the inner feeling of a woman who is living under the dominance of a man. उन्होंने महिलाओं की उस कंडीशन के बारे में भी लिखा है जिस कंडीशन में कोई महिला अपने पति की डोमिनेंस के अंदर रहती है, यानी कि पूरी तरीके से पति का उस पर अधिकार रहता है, यानी कि फ्रीडम ऑफ इक्वलिटी आप कह सकते हो, या आप कह सकते हो कि freedom of woman being a woman, महिला होने के नाते किसी महिला की जो स्वतंत्रता है was dominated over by a man, एक व्यक्ति के द्वारा उसे कर्टल कर दिया जाता है और एक तरीके से प्रतिबंधित कर दिया जाता है। तो उस कंडीशन पर उन्होंने बहुत बेहतरीन तरीके से लिखा है। Actually she was born on Baltimore Maryland and it comes under USA, and the title of this poem suggests that it may be अबाउट सम एल्डरली लेडी, किसी वृद्ध महिला के बारे में है, who loved tigers and worked for their conversation, जो शायद टाइगर्स को बनाने का काम करती है और उनके ही बारे में वो बात करती है। एंड इसको उन्होंने काफ़ी कॉम्परेटिवली लिखा है कि जैसे एक वीमन की लाइफ को उन्होंने एक टाइगर की लाइफ से कंपेरेट करा है, तो वो काफ़ी बेहतरीन तरीके से उन्होंने किया है। और कहा जाता है कि I am reminded here a poem about tigers composed by William Blake. ऐसे कहा जाता है कि जब हम याद करते हैं तो हमें कुछ पोइम्स याद आती हैं, जैसे विलियम ब्लेक की है टाइगर टाइगर और बर्निंग ब्राइट्स जो पोइम है उनकी, वो भी काफ़ी बेहतरीन पोइम है, वो भी टाइगर्स के बेस्ड में है, तो काफ़ी अच्छी पोइम्स है। तो इस तरीके से हम अगर कंपेरेटिवली स्टडी करें about a woman and about a tiger, then we will realise what conditions they were they were feel feel on that time. किस तरीके की कंडीशन उन्होंने उस टाइम पर फील की होगी, वो एक उन्होंने अपने पेन के द्वारा लिखा। बताया जाता है कि this poem is a symbolic poem which stand some kind of symbols, like the tiger is symbol symbol of a courage and grace, शालीनता और एक साहस के लिए स्टैंड करती है और टाइगर्स जो वर्ड है। सेकंड उन्होंने दिया है topaz. Topaz is a bright and hardy, चमकीला और कठोर जो पत्थर होता है उसको उन्होंने स्टैंड करा है। And denizens free with absolute rights, यानी कि डेनिजन्स उस चीज़ के लिए जिसको फ्री विद एब्सोल्यूट राइट्स, जिन्हें कुछ अधिकार विशेष प्राप्त करके स्वतंत्रता प्राप्त हो, तो वो स्वतंत्रता हो तो उसके लिए स्टैंड करती है, जो कि एक तरीके से पूरी पोएम के अंदर एक कर्टलनेस दिखाई गई है, एक पर्दा प्रतिबंध दिखाया गया है, तो वो है। And then fourth is wedding band. Wedding band is a symbol of tyrannies. Tyrannies tyrannies mean एक तरीके से अत्याचार या ब्रेंडिस जो कंडीशन होती है उसके ऊपर उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से लिखा। तो अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं इस पोएम का फर्स्ट जो स्टेंजा है वहाँ से लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशन देखेंगे। आशा करते हैं आप सभी लोगों को ये पसंद आएगा, और आप लोगों को अगर पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें। फर्स्ट स्टेंजा है, उसमें अर्ली लाइन है Aunt Jennifer's tigers. Aunt Jennifer के टाइगर प्रेंस उछलकूद करते हैं अक्रॉस अ स्क्रीन, एक पर्दे पर। Actually she is she is a weaving, बुन रही हैं, and weaving the tigers on a paper sheet. आप एक कागज़ पर कह सकते हो या एक तरीके से कपड़े की एक जैसे टेबल का कपड़ा आता है इस तरीके से कपड़ा, या दीवार पर लगाए जाने वाला जो पर्दा आता है उस पर एक कपड़े की सीट पर वो बनाती हैं। ब्राइट टोपाज, जिस पर ब्राइट चम चमकीले टोपाज जैसे पीले पीले पत्थर लगे हुए हैं। Denizens of a world of green, जो कि हरे भरे संसार का वर्णन करते हैं। यानी कि वो जो पर्दा है उस पर टाइगर्स इधर उधर दिखाई दे रहे हैं और उसी कपड़े पर चित्र बने हुए हैं। वो जो चित्र बने हुए हैं।
या टाइगर्स बने हुए हैं। दे डू नॉट फियर, तो जब उन टाइगर्स को वो देख रही हैं तो बताते हैं कि वो जो टाइगर्स जिनको उन्होंने वीव किया है, बुना है या बनाया है अभी, दे डू नॉट फियर, वो टाइगर्स नहीं डरते हैं। मैन बीनीथ द ट्री, पेड़ के नीचे खड़े होने वाले व्यक्ति से, यानी कि एक ही फोटो के अंदर या उस कागज़, उस कपड़े पर जो चित्र बना हुआ है, उस कपड़े पर बने हुए चित्र में ये दिखाया गया है कि एक ही व्यक्ति को, एक ही व्यक्ति वहाँ खड़ा हुआ है और जो टाइगर्स हैं वो भी वहाँ घूम रहे हैं, ठीक वैसे ही जैसे कि वो आंटी जी वहाँ बैठी हुई हैं और पीछे उनको कौन देख रहा है, वो uncle whom she get married, जिनके साथ उन्होंने शादी की थी, तो वो हैं। They pace in sleek chivalric certainty, तो वो कहते हैं कि दे पेस इन स्लीक, वो तेज हैं, विश्वस्त हैं, स्लीक सिवलरिक सर्टेनिटी, स्लीक भव्य, तेज तरीके से, और वो सिवलरिकली शिष्टतापूर्ण तरीके से, शिष्टाचारपूर्ण तरीके से, शौर्यतापूर्ण तरीके से, साहस के साथ, सर्टेनिटी आत्मविश्वास के तरीके से इधर से उधर गतिमान है, यानी गति कर रहे हैं, इधर से उधर जा रहे हैं, उधर से इधर आ रहे हैं। एंड द टाइगर की ये जो कंडीशन है, it is symbolises to be a freedom, उनकी स्वतंत्रता को सिंबलाइज करती है ये। But when the aunty, aunt Jennifer is weaving something, जब वो कुछ बना रही हैं लाइक टाइगर्स और something else on the sheet of a cloth, एक कपड़े के क्लॉथ पर, जो कपड़े के सीट पर जब वो बना रही हैं तो उनका जो बुनना है, it is a symbol of making something which is she liked very most, जिसे वो बहुत ज़्यादा पसंद करती हैं उसे कुछ बना रही हैं। But it is under the observation of her husband, और ये सब जो हो रहा है वो उनके हस्बैंड के ऑब्जर्वेशन में हो रहा है, which is stands to be oppressed condition, जो कि क्योंकि उनके हस्बैंड पीछे खड़े हुए हैं, जो कि वॉच आई दे रहे हैं, उनको देख रहे हैं, लगातार उन पर नज़र बनाए हुए हैं, तो ये जो कंडीशन है वो ये है कि एक तरीके से उन्होंने उनको कर्टेल कर रखा है, प्रतिबंधित कर रखा है। और वो जब अपनी वॉच आई के अंदर ही आंटी जी जो कुछ बना रही हैं उसको अगर देख रहे हैं तो एक तरीके से ये है कि वो उन पर नज़र रखे हुए हैं कि वो क्या बना रही हैं और किस तरीके से बना रही हैं। देन सेकेंड स्टेंजा में है कि आंट जेनिफर्स फिंगर्स, अब जो आंट जेनिफर हैं उनकी फिंगर्स, उनकी उंगलियां, fluttering through her wool, wool ऊन, उस ऊन में से, क्योंकि वो वीविंग कर रही हैं, बुन रही हैं, तो उसमें काफ़ी फ्लटरिंग चल रहे हैं इधर उधर हाथ।
फ्लटरिंग थ्रू हर वूल, अपनी ऊन में से इधर उधर हाथ चल रहे हैं। फाइंड इवन, यहाँ तक कि उनको कठोर लग रहा है, कठिन लग रहा है। द आइवरी नीडल, हाथी दांत की बनी हुई जो नीडल है उस नीडल को चलाना, हार्ड टू पुल, यहाँ तक कि उस नीडल को वो इतना कांप रहे हैं, उनके हाथ ट्रेम्बल कम कर रहे हैं क्योंकि अंकल जी खड़े हुए हैं, उनकी ऑब्जर्वेशन है उन पर, तो उनको देखने के कारण वो डरी हुई हैं। वो डरी हुई हैं इस वजह से वो उस नीडल को, जिस कपड़े पर वो टाइगर्स को बना रही हैं, उस कपड़े से उस नीडल को खींचने में भी उन्हें दिक्कत हो रही है, उन्हें डर लग रहा है। The massive weight of uncle's wedding, और वो हाथ भी इतना कांप रहा है, क्यों? क्योंकि उसमें वजन भी है, उस हाथ पर वजन है उन आंटी जी के हाथ में पड़ा हुआ वो अंकल्स वेडिंग बैंड, यानी कि जो उनके अंकल ने, आई मीन हर हस्बैंड, उनके हस्बैंड ने जो उनकी शादी के टाइम पर जो उन्हें एक बैंड डाला था, band stands for a bangle, band जो है वो चूड़ी या कंगन के लिए स्टैंड करता है, तो वो कहते हैं कि जो उनके हाथ में जो बैंड पड़ा हुआ है, which is a curtailness to be under relationship, ये एक पर्दे को दिखाता है, ये एक मजबूरी को दिखाता है कि वो एक रिलेशन के अंदर हैं, यानी कि जब उनकी शादी हुई तब से वो इस बंधन के अंदर हैं, तो उस बंधन को दिखाता है ये, अ, band. Wedding band sits heavily, जो पड़ा हुआ है, upon Aunt Jennifer's hand, Aunt Jennifer के हाथ में। अब इस कंगन के भारी भरकम होने का मतलब यही नहीं है कि केवल वो, अ, इतना ज़्यादा भारी भरकम है, बल्कि उस कंगन के होने से, उस बैंगल के होने से वो जो heaviness of relations, heaviness of oppression, heaviness of burden of a relation जो उनके साथ हो रहा है, वो उसको इंटेंसिफाई करते हैं, वो उसको बताना चाहते हैं। नेक्स्ट जब हम थर्ड स्टेंजा पर मूव करते हैं तो आंट जेनिफर के लिए कहा जाता है कि व्हेन आंट इज डेड, जब आंट की डेथ होगी, मर जाएंगी जब वो, हर टेरिफिड हैंड्स विल लाई, जब उनके हाथ जो टेरिफिड कांपने वाले जो हाथ हैं वो जब खुले हुए पड़े होंगे after death, still ringed with the ordeals, जो उनकी उंगलियां हैं वो कठिन परीक्षाओं से जो गुजरी होंगी, वो still ringed with ordeals she was mastered by, उन चीज़ों पर, उन अधिकारों के अंदर ही रहेंगी जिन अधिकारों के अधीन उन्होंने अपना पूरा जीवन व्यतीत किया है। यानी जिन कठिन परीक्षाओं से, जिन कठोरताओं से वो निकल कर आई होंगी, आफ्टर डेथ भी वो उसी वजन में रहेंगी।
She was mastered by, जिसमें उन जिन जिस पर उनको सिद्धस्थ किया जाएगा या या उन पर वश कर दिया जाएगा, क्योंकि हस्बैंड का एक तरीके से वो बताते हैं कि एक उनका वश रहता है, एक तरीके से कंट्रोल रहता है। The tigers in the panel, और इस पैनल के अंदर जो टाइगर्स हैं, यानी जिस कपड़े पर वो जो टाइगर्स दिखाए जा रहे हैं झुंड में, the tigers in the panel that she made, Jin tigers को उन आंट जेनिफर ने बनाया, विल गो ऑन प्रांसिंग, वो उछल कूद करते रहेंगे, प्राउड, गर्वित होते हुए, एंड अनअफ्रेड, और कोई डर नहीं होगा उनको, यानी स्वतंत्र रूप में उछल कूद करते रहेंगे। उनके कहने का मतलब है कि वो जो हस्बैंड पीछे उनको देख रहे हैं तो वो बताया जाता है कि अगर वो उस पर वॉचाई रखेंगे तो वो डरती ही रहेंगे, उनके हाथ कांपते रहेंगे, लेकिन आफ्टर डेथ भी उनके ऊपर एक तरीके से एक ऑपरेशन यानी कि दमन की कंडीशन रहती है। वो बताते हैं कि अगर हाथ खुले भी रह जाएंगे आफ्टर डेथ तब भी उनके हाथ में क्या पड़ा रहेगा, कंगन, और वो कंगन जो है वो उनके बंधे हुए रिलेशन को दिखाता है कि वो अपने पति के अधीन फिर भी रहेंगी। फिर उन्होंने नेक्स्ट ये भी कहा कि ये जो टाइगर है, tiger is conditional standing for a freedomness, यानी स्वतंत्रता के लिए वो स्टैंड करता है। और टाइगर जब तक स्वतंत्र रूप से इधर उधर घूमता रहता है हरे भरे जंगलों में, ठीक उसी तरीके से एक महिला होती है जो अपने फादर मदर के घर में एक हरे भरे माहौल के अंदर अच्छे तरीके से रहती है, लेकिन आफ्टर मैरिड जब वो कई सारी समस्याओं का सामना करती है तो उसकी जो लाइफ है वो काफ़ी कर्टल्ड और बर्डनड हो जाती है। एक्चुअली ये भी कहा जाता है कि ये जो Aunt Jennifer's Tiger जो पोएम है ये उन्होंने उस टाइम पर लिखी थी जब she was waiting for divorce, जब वो डाइवर्स के लिए वेटिंग कर रही थी तो इन्होंने ये पोएम लिखी थी। तो आशा करते हैं कि आप लोगों को पसंद आई होगी। यदि आपको और भी इसी तरीके के वीडियोस पसंद हो तो बताएं, और आप हमारे कमेंट बॉक्स के अंदर जाकर किसी भी प्रकार का कोई क्वेश्चन है आपको जो इंग्लिश से रिलेटेड है या जो लिटरेचर से रिलेटेड है तो आप कमेंट बॉक्स में आकर मैसेज करें और हम कोशिश करेंगे कि आपको पूरी तरीके से आपका आंसर दिया जाए। Thank you.